दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको SMD mic को बहुत ही आसान तरीके से निकालना सिखाऊंगा। यहाँ पर कुछ बोर्ड्स आप देख रहे हैं, ये सभी के सभी नोकिया मोबाइल के हैं और ज़्यादातर वैसे नोकिया के मोबाइल पे ही SMD mic लगा हुआ आता है। आ, दो टाइप के माइक यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, एक तो आपको एक गोल वाला मिलेगा, एक आपको चौकोर वाला मिलेगा। आ, जो एंड्रॉयड के बोर्ड आते हैं उनमें भी चौकोर वाला माइक रहता है, लेकिन जो निकालने का प्रोसेसिंग है दोनों का सेम ही मैं आपको बताऊंगा। भले आप किसी भी माइक को निकालें, बस होना चाहिए SMD। तो यहाँ पर जब बोर्ड के ऊपर माइक लगा हुआ रहता है तो थोड़ा सा मुश्किल जैसा लगता है कि यार निकलेगा कैसे, लेकिन होता बहुत आसान है। इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि एक बोर्ड आपको मैं दिखाता हूँ, इसके जस्ट नीचे से आप हीट करेंगे तो ये माइक बहुत ही आसान तरीके से निकल जाता है। लेकिन कुछ कंडीशन में क्या होता है कि माइक के जस्ट नीचे कुछ कंपोनेंट्स देखने के लिए मिलते हैं। उस कंडीशन में हम नीचे से तो हीट नहीं कर सकते हैं, तो हीट कहाँ से करेंगे? तो हीट करना होता है हमें साइड से। तो साइड से भी चलिए, आपके पास SMD नहीं है तो आप क्या करेंगे, तो आपको मैं एक soldering iron की मदद से इन SMD mics को ना निकालना या फिर लगाना सिखाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, soldering iron की मदद से SMD machine जिनके पास नहीं है उनके लिए ये वीडियो है। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पर ये जो आप मैट देख रहे हैं, ये मैट मैंने रिसेंटली परचेज किया है। इस मैट को हाई टेम्परेचर इंसुलेशन मैट कहते हैं। इस मैट में हम जब mobile repairing का काम करते हैं तो हीट की वजह से मैट ख़राब नहीं होती। थोड़ा सा मैट के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर कई आपको इसके सेक्शन मिल जाएंगे। पार्ट्स रखने के लिए आपको तीन यहाँ पर बॉक्स मिल जाते हैं छोटे छोटे से। और यहाँ पर ये मैग्नेट लगा हुआ है और जहाँ पर मैग्नेटिक लिखा हुआ ना वहाँ पर मैग्नेट लगा हुआ रहता है। मैग्नेट जहाँ पर है वहाँ पर आप इस तरीके से स्क्रू वगैरह रख सकते हैं, वो खोएगा नहीं। और यहाँ पर ये स्क्रू पोजीशन है, यहाँ पर रख सकते हैं। और यहाँ पर स्केल दिया गया है। और मेन यहाँ पर सर्किट बोर्ड लोकेशन है, यानी आप यहाँ पर सर्किट बोर्ड को रख के आसानी से काम कर सकते हैं। ये हीट से ख़राब नहीं होता है। मेरे जो काउंटर पे काम करता था काफ़ी बार हीट से वो ख़राब हो रहा था, तो मैंने रिसेंटली इसको परचेज किया है। और यहाँ पर देखिए टूल्स के लिए भी यहाँ पर जगह दिया गया पूरा, ये पूरा देखिए आप, आपके बहुत ज़्यादा काम का ये मैट हो सकता है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके परचेज कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे रेट में वहाँ पे उपलब्ध है। तो चलिए अब हम काम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम इसी बोर्ड में हम निकालते हैं, तो उसको थोड़ा सा मैं जूम करके फोकस करके आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए अब हम जो soldering iron का इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमारे पास 60 वाट का है, वो भी मैंने रिसेंटली परचेज़ किया है, उसका भी बता देता हूँ आपको। इसमें 5-6 बिट मिल जाती है अलग अलग टाइप की। तो ये छोटे से छोटे और बड़े से बड़े काम के लिए मुझे काफ़ी सही लगा। इसमें टेम्परेचर का भी इसमें ना दिया गया है, उसका भी लिंक आपको दे दूँगा, लेना चाहें तो ले सकते हैं। तो काफ़ी बार पूछते हैं लोग, तो इसीलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूँ। अब यहाँ पर इस माइक को निकालने के लिए सबसे पहले यहाँ पर ये जो माइक का है ना, ये अगल बगल का पूरा ग्राउंड का पोजीशन रहता है, इसमें आपने थोड़ा सा है ना इसको स्क्रैच करना रहता है।
तो स्क्रैच करने के लिए आप किसी नुकीले चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं और माइक के ही जस्ट अगल बगल में स्क्रैच करना है। ये नहीं कि आपने यहाँ माइक है तो इधर स्क्रैच, तो ये बहुत छोटे छोटे ट्रैक्स यहाँ पर हैं तो वो कर सकते हैं। इसलिए आप इसी के जस्ट बगल वाले पॉइंट को हल्का सा स्क्रैच कीजिएगा इस तरीके से, बस इतना आपने स्क्रैच इसको करना है। ये देखिएगा, बस इतना सा आपने इसको स्क्रैच किया। उसके बाद यहाँ पर आपने इसी जगह को हीट करना है soldering iron की मदद से, बस सिर्फ इस जगह को जिस जगह को आपने स्क्रैच किया हुआ है। तो यहाँ पर पहले मैं पेस्ट लगा लेता हूँ। स्पेशली मैं mobile repairing के लिए इस वाले पेस्ट का इस्तेमाल करता हूँ, तो ये थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस देता है। मैंने आपको रिसेंटली बताया था ना, तो यही वाले पेस्ट का मैं इस्तेमाल करता हूँ। तो यहाँ पर इस पेस्ट को लगा लेते हैं बिल्कुल इसी जगह पे। ये पेस्ट आईसी रिबॉलिंग वगैरह के लिए बहुत अच्छा यहाँ पर काम देता है। तो पेस्ट लगा लिया है। अब इसको हम इसी पॉइंट को हीट करेंगे, माइक के जस्ट बगल वाले पॉइंट को। देखिए पहले यहाँ पर हम सोल्डरिंग वायर लगा लेते हैं इस जगह पे, इस जगह पे देखिए लगा दिया है। अब हम हीट करना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं जूम कर लूँ ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। देखिए थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड मैं कर लूँगा ताकि आप लोगों को ज़्यादा वेट ना करना पड़े। और हाँ, इससे पहले हम पीसीबी होल्डर का भी इस्तेमाल कर लेंगे क्योंकि ये पीसीबी ना हिल रहा है। तो चलिए होल्डर लगा लेते। अब यहाँ पर सही तरीके से हमारा काम होगा। ये देखिएगा, चलिए हीट करना स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर आप देखते रहिएगा। ठीक है, अब बिल्कुल सही है। चलिए मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर लेता हूँ ताकि आपको ज़्यादा यहाँ पर ज़्यादा वेट ना करना पड़े। इस आ, इसमें थोड़ा सा आपको, हाँ देखिए, वैसे फास्ट फॉरवर्ड करने का ज़रूरत पड़ा ही नहीं, तो ये आसानी से हमारा माइक निकल गया है। तो देखिए कितनी आसान तरीके से निकल गया है। और इसको लगाने के लिए भी आप ये देखिए इस तरीके से ना, ये देखिए ये पॉइंट आसानी से ना, ये ग्राउंड का है, बगल का पूरा एरिया ही हीट कर देता है। तो लगाने के लिए भी जस्ट ऐसे और जस्ट, और हाँ ऐसे नहीं लगाना है, इसे ध्यान दीजिए यहाँ पर। यहाँ पर देखिए आपको वन टू थ्री फोर लाइन यहाँ पर मिल रही होंगी। इन लाइन के बीच में आपने इस माइक को रखना है, इन्हीं लाइन के बीच में, तब जाके बीच वाली पिन सही से सोल्डरिंग हो पाएगी। देखिए इसको हम सेट कर लेते हैं। ये देखिए लाइन के बीच में रखना है, बस हो गए। और अब इसको हीट करना शुरू करते हैं। तो देखिए हमने एक soldering iron की मदद से इस माइक को आसानी से ना सेट कर लिया है, बिल्कुल सेट।
बस अब इसको हम क्लीन कर लेंगे। ग्राउंड वाला पॉइंट जो है ना उसको हम क्लीन कर लेते हैं। और यहाँ पर आप मास्क अगर चाहें तो लगा सकते हैं, ग्रीन वाला नहीं है तो कोई बात नहीं, ये वैसे भी ग्राउंड का पॉइंट है, नो प्रॉब्लम। तो देखिए बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको लगा लिया है। एक बार फिर से निकालता हूँ और आपको फिर से दिखाता हूँ। देखिए ध्यान से देखिए, थोड़ा हीट, ये देखिए निकल गया। लगाने के लिए जस्ट ऐसे लग गया अपने आप, नो प्रॉब्लम। देखिए कुछ ही सेकंड्स में निकल के लग जाता। हाँ, soldering iron मैंने थोड़ा सा इसका वाट बढ़ाया हुआ था, इसीलिए जल्दी निकल गया। तो वाटेज बढ़ा लेना, इसमें है ना वाटेज का ऑप्शन है, तो इसमें हमने टेम्परेचर बढ़ाया था। जितना ज़्यादा soldering iron हीट होगा उतनी जल्दी ये निकल पाएगा। एसएमडी से क्या होता है, एसएमडी का भी मैं आपको बता देता हूँ। एसएमडी जब आप चलाते हैं तो एसएमडी को है ना इसके ऊपर इस तरीके से मत लगाइएगा, इससे इसके अंदर जो पर्दा होता है या फिर कॉइल होती है वो फटने के चांसेस होते हैं। SMD मशीन से इस तरीके से साइड से लगाइएगा और कोशिश कीजिएगा कि इस जगह पे आपका है ना ज़्यादा फोकस ना रहे, तो इस कॉर्नर पे ही ज़्यादा फोकस होना चाहिए। SMD मशीन तो है तो वो तो सरल है, इसके जस्ट नीचे से भी कर सकते हैं। काफ़ी बार जस्ट नीचे ना कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, SMD मशीन भी वहाँ पर काम नहीं देती है, तो उसके लिए प्रोफेशनल लोग होते हैं वही SMD मशीन चला के निकाल सकते हैं, लेकिन जो नए लोग हैं उनके लिए ये soldering iron वाला बेस्ट मेथड है। ठीक है, तो आप सीख गए होंगे। देखिए बहुत ही आसान तरीके से हमारा ये काम हो गया। अगर आपके पास चौक चौखट वाला माइक है ना, उसको भी इसी तरीके से आप लगाएंगे। अगल बगल में ग्राउंड के पॉइंट्स को ही आपने स्क्रैच करना है, ट्रैक्स वगैरह स्क्रैच मत कर दीजिएगा, है ना। देखिए वीडियो को यार लाइक करके शेयर कर देना थोड़ा सा, और है ना प्यारा सा कमेंट कर देना। अगर ये प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Take care.